उमरिया जिले की करकेली जन्पत पंचायत स्थित सरस्वती स्कूल के पास लगे विद्यूत ट्रांस्फॉर्मर में गुरुवार अचानक आग भड़क उठी देखते ही देखते ट्रांस्फॉर्मर ट्रूधू कर जलने लगा जिसकी सूचना लोगों ने विद्यूत विभाग के अधिकारियों को दी जिसके घंटों बाद इलाके की विद्यूत सप्लाई बंद की गई तब जाकर राहगीरों पर से जान का खत्रा टला पताया गया कि गुरुवार दो पहर गर्मी बढ़ने और ट्रांस्फॉर्मर में ओवरलोड के चलते यह घटना हुई गनीमत रही की घटना के समय कोई आसपास मौजूल नहीं था अन्यथा बढ़ी दूर घटना हो सकती थी प्रामीमों का कहना है कि अक्सर ट्रांस्फॉर्मर जलने की शिकायत मिलती है जिसका मुख्य कारण एजेंसी दघटिया स्तर का ट्रांस्फॉर्मर डाला जाना है जिससे थोड़ी सी शाथ सरकित में ऐसी स्थिती मिर्मित हो जाती है और उसका खामियाजा उप्भोपताओं को भुगतना पड़ता है पुमरिया से नीरज सिंग रगुबंशी की रिपोर्ट